ट्रेलर देखकर नहीं लगेगा कि ये मूवी अच्छी हो सकती है। Darlings जिसको नेटफ्लिक्स के ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज किया गया है, तकरीबन इसकी जो लेंथ है वो दो घंटे के आसपास, दो घंटे पंद्रह मिनट के आसपास इसकी रखी गई है। मेन भूमिका में मैं बात करूं तो इसमें होने वाले हैं Vijay Varma, Shefali Shah, Alia Bhatt, Roshan Mathew. अब मूवी की स्टोरी की बात कर लेते हैं। एक लेडी है जिसका नाम है बदरू निशा, शायद मैंने नाम सही से प्रोनाउंशिएट किया हो, जिसको प्ले किया गया Alia Bhatt के द्वारा। अब बदरू निशा की जो शादी होती है एक हमजा हमजा शेख से इसकी शादी होती है। हमजा शेख की एक बीमारी कह लो या फिर उसको जैसे अपनी वाइफ को मारने का भूत सवार उसके ऊपर होता है, जैसा इस मूवी में दिखाया गया है, तो वो बहुत ज़्यादा अपनी वाइफ को मारता है। अब यहाँ पर बदरू जो है, यानी इसकी जो शॉर्ट फॉर्म यूज की गई है बदरू, अब एक लेवल, एक ऐसा लेवल आ जाता है, एक एक्सट्रीम लेवल कह सकते हैं या एक ऐसा पॉइंट आ सकता है कि अब उसको लगता है कि यार अब तो बोलना बहुत ज़्यादा जरूरी है, अब अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट की बात आ जाती है, तो वो अपने पति को सबक सिखाने के लिए एक कुछ चीज़ें वो प्लान करते हैं या प्लान करते हैं या सब चीज़ें ऐसे हो जाती हैं। खैर ये तो जब आप मूवी देखोगे तभी आपको पता चलेगा। कि वैसे एक एडवाइस देना चाहूँगा कि आप इस मूवी का ट्रेलर ना ही देखो तो ही ज़्यादा अच्छा लगेगा, क्योंकि ट्रेलर के अंदर बहुत सारी चीज़ें आपको बता दी गई हैं, यानी बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको ट्रेलर में ही दे दी गई है, जो मुझे एक तरीके से नेगेटिव पॉइंट लगता है इस मूवी का। खैर मूवी जो है वो Domestic Violence के ऊपर आधारित एक डार्क कॉमेडी है। वैसे डार्क कॉमेडी हमारे देश में बहुत कम ही बनती है और बहुत कम उनमें से भी होती है जो हमें पसंद आ जाती है, और ये मूवी उनमें से कम में से, मतलब उन कैटेगरी में आती है जो हमें पसंद आ जाती है। मतलब इतनी बढ़िया तरीके से चीजों को हमारे सामने रिप्रेजेंट किया गया है। इवन कुछ सीन इस मूवी के अंदर ऐसे हैं जिसको देखकर आपको लगेगा यार क्या कमाल के हैं, इनको आप वापस रिवर्स करके देखेंगे। और मैं इस मूवी को रात को देख रहा था और रात को देखते देखते कुछ ऐसे सीन आए सामने, एकदम जोर से हंसा मैं, और शुक्र है वो तो अकेला था, वरना कोई और होता तो कहते कि यार ये तो पागल हो गया है। खैर ये कुछ अच्छी चीजें हैं मूवी के अंदर, और भी बहुत सारी अच्छी चीजें हैं। और कई बार आपको ऐसा भी फील आ गया कि यार ये मूवी जानबूझकर इसको लेंथी किया गया है, क्योंकि कुछ चीजें ऐसी हैं इस मूवी के अंदर जहां पर टाइम टेकिंग है, उनको टाइम देना इसलिए भी जरूरी था क्योंकि एक डेवलपमेंट है स्टोरी का कि भैया जो एक औरत है उसके ऊपर अत्याचार हो रहे हैं, उसको उसका पति मार रहा है, अब वो औरत अपने घर को बचाने के लिए या फिर अपने पति को सुधारने के लिए कितनी ज़्यादा वो कोशिश कर रही है, ये सारी चीज़ें दिखाने के लिए टाइम तो लगता ही है। वो देखिए स्टार्टिंग में तो मुझे भी लगा था कि यार ये लेंथी क्यों कर रहे हैं, लेकिन जब ये मूवी एंड होती है तो कहीं ना कहीं हमें एक पर्सपेक्टिव ये दिखाने की कोशिश की गई है कि हाँ उसने मेहनत की थी, उसने कोशिश की थी, वो सुधारने की कोशिश कर रही थी, लेकिन उससे चीज़ें नहीं सुधरी थी। अब एक लेवल आ जाता है, एक ऐसा एक्सट्रीम पॉइंट आ जाता है कि अब वो चीज़ें सहन नहीं कर सकती है और अब वो भी एक जवाबी कार्रवाई करती है, जैसा आप लोग इस मूवी में देखोगे। जो इसमें बदरुनिशा की जो माँ है जिसको Shefali Shah ने प्ले किया है, वहां पर उनकी भी एक डार्क पास्ट हमें देखने को मिलता है। ज्यादा कुछ इंफॉर्मेशन उसके बारे में नहीं दी गई है, हाँ थोड़ी बहुत चीजें हमें देखने को मिल जाती हैं, उसके बारे में बताया जाता है। और यहाँ पर ऐसा नहीं है कि आप ऐसा लगे कि यार ये मूवी जो है वो मर्दों के खिलाफ है, औरतों को सुपीरियर दिखाया गया है, ऐसा भी नहीं कह सकते हैं। एक अत्याचार हो रहा है, Domestic Violence है जो हमारे समाज में है, हम ये एक्सेप्टेबल है, होती हैं वो चीज़ें। एक्चुअल में ऐसा बहुत कुछ उदाहरण हमें आसपास में ही देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर जब चीज़ें हो रही हैं उसी चीज़ को हमारे सामने ये रखती है, तो यहाँ ऐसा नहीं कहेंगे कि यार ये बिल्कुल मर्दों के खिलाफ है। इसके अंदर जैसे एक डायलॉग जो Alia Bhatt के द्वारा बोला जाता है कि मर्द, सभी मर्दों को एक लाइन में खड़ा करके गोली मार देनी चाहिए, वो कुछ ज़्यादा ही एक्सट्रीम हो जाता है। बट वो जब चीज़ें देखो कि उसने क्या सह रही हैं, तो उसके मानसिकता पर क्या गुजर रही है, तो वहाँ पर वो हमें एक तरीके से उसका एक कहेंगे कि यार वो बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट है, उस पे आकर वो उसने वो चीज़ें बोली हैं। फिर इस मूवी की जो एंडिंग हमें देखने को मिलती है, देखो वो एंडिंग मुझे इतनी पसंद नहीं आई कि यार बाकी कईयों को ये मूवी पसंद भी आ सकती है, मतलब कि एंडिंग इसकी पसंद भी आ सकती है, मुझे एंडिंग इतनी खास नहीं लगी है। बाकी परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करूं तो यार मूवी में परफॉर्मेंस खासकर Shefali Shah और विजय राम Vijay Varma, तो इन दोनों की जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ज़्यादा आप लोगों को पसंद आने वाली है। Vijay Varma की तो इतनी बढ़िया परफॉर्मेंस है, उन्होंने जैसी उन्होंने परफॉर्मेंस की है, कई जगह वो बैठे हैं, उनके एक्सप्रेशन वो काबिलियत तारीफ है, उनका जो एक्शन है बोलने का वो बहुत ज़बरदस्त है, मुझे बहुत ज़्यादा वो चीज़ पसंद आई है। तो परफॉर्मेंस के मामले में कॉमेडी है इसके अंदर उसमें, और जो एक डार्क कॉमेडी मतलब कि जो एक वॉयलेंस जो दिखाया गया है, Domestic Violence, तो इन कुल मिलाकर मैं कह सकता हूँ कि मूवी आप वन टाइम वॉच तो कंसिडर कर ही सकते हैं। तो मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूँगा सिक्स आउट ऑफ टेन। अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज़ कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी, अगर नहीं देखी है तो जैसा मैंने कहा वन टाइम तो आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।